नमस्कार दोस्तों, आज आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहूँगा maybe lessons which I have learned during my preparation time. These are the 5 lessons which are definitely which, uh, like are going to teach you people और आप लोगों को एक तरह का सही रास्ता दिखाने को, एक तरह का डायरेक्शंस हैं which are very very important for any aspirant who is at this point of mode कि वो preparation के टाइम पे है, क्योंकि ये ज़रूरी है हर एक को समझना कि एग्जामिनेशन जो है, हम पेपर की तैयारी कर रहे हैं इसके बारे, और कहीं ना कहीं ये एग्जामिनेशन हमारा एक लाइफ का फेज है। Either you are going to be a part of this examination, like you are going to be a part of a institution, institutions like defense forces, or you are going to lead a normal life, right? तो वो चीज़ें क्या हैं जो हमें पहले समझनी चाहिए जब हम तैयारी शुरू कर रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है जी। सबसे पहला पॉइंट आप सभी के सामने दिख भी होगा, टाइम इज लिमिटेड। ये क्या मतलब है जी? क्योंकि ये समझना ज़रूरी है यार कि हमारे पास जो टाइम है ना वो बहुत लिमिटेड है। बहुत बार ऐसा होता है कि aspirants who are really preparing for these examinations पहले 3-4 अटेम्प्ट तो वैसे ही निकाल देते हैं जी, like I am not serious, I am doing this thing, I am doing this thing. Slowly slowly जैसे जैसे अटेम्प्ट्स खत्म होते जाते तब वो थोड़ा चिंतित होना शुरू होते कि यार वो जो टाइम था ना प्रीशियस वो निकल गया और उस समय मेरे को फोकस करना चाहिए था। So please understand your time is very very precious at this point of time. अगर आप इस एज में NDA की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको पता है लिमिट है, कुछ टाइम पीरियड है जिसके बीच में आपको तैयारी करनी। सेम चीज़ CDS में है जी। तो please be active, stop leading a passive life. Active life का मतलब आप समझते हैं, अगर दोस्त सोचा है तैयारी करने का तो I will do it. तो देयर इज नो पॉइंट कि आप हर टाइम ये सोचते रहें यार अभी नहीं फिर कभी, अभी गर्लफ्रेंड को बना लूं, अब ये चीज़ें बना लूं। प्लीज़ अंडरस्टैंड, या शादियों में चला जाऊं, ये सारी चीज़ें हमें कहीं ना कहीं एक बैलेंस बना के या कई बार इग्नोर भी करनी पड़ेंगी अपनी लाइफ में, याद रखिएगा अगर आपको सच में you want to reach there. तो please understand your time is never, कोई भी आपको टाइम वापस नहीं दे सकता, या आपके रिश्तेदार या पेरेंट्स कोई भी आपका वो टाइम वापस नहीं ला सकता। तो remember this thing. Second is very very important, जो आप हर चीज में आप सोचते हो यार स्ट्रगल मेरा खत्म हो जिंदगी में, ये चीज में लाइक इंग्लिश नहीं मेरे को आती तो मेरा ये स्ट्रगल होगा और ये कब तक चलेगा।
It is never going to end, remember this thing. जब तक आप लाइफ में इस चीज को एक्सेप्ट कर लोगे ना कि yes the struggle is going to be there. आप समझ लीजिए यार, किसी की भी लाइफ स्टोरी देख लीजिए, कोई भी बंदा फोर्सेस में जा भी चुका है, स्ट्रगल आगे भी है जी, आगे प्रमोशंस है, आपको पढ़ना है, बहुत सारी चीजें हैं where it's always going to be a competition. Remember this. तो either you embrace it और you escape from it, that's on you what you want to do, right. और मेरा यही एक्सपीरियंस रहा दोस्त, मैंने बहुत सारे इंटरव्यूज आज रिसेंटली मैं देख रहा था रणवीर अलाहाबादिया की interview with Bassi, you must have heard a big comic person. उसने भी यही कहा कि यार वर्क लाइफ बैलेंस कहना बहुत आसान है, जैसे ही आपकी पढ़ाई का बैलेंस आप सोच के बैठे हो कि मैं रिलेशनशिप भी चला रहा हूँ और पढ़ाई भी चला रहा हूँ, होंगी और बैलेंस, हर बंदा यही बात करता है work life balance, work life balance. But हकीकत ये है दोस्त, आपको जब अपॉर्चुनिटी मिली है ना, वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है एक टाइम की, either you will take the opportunity of that time and you will focus on the goal, और you will be just trying to balance, और बाद में वो कुछ रहता नहीं है जी। ये रियलिटी है। बहुत अच्छा लगता है work life balance, work life balance. मेरे को बहुत लोगों ने कहा यार you don't have a work life balance, you are just focus on पढ़ाने से सुबह से लेकर शाम तक। बट सच ये है दोस्त, अभी अपॉर्चुनिटी है मेरे पास पढ़ाने का, एक नाम बनाने का, रैंकर्स प्रोड्यूस करने का। अगर नहीं होगा तो उसके बाद मेरे पास कुछ नहीं है जी। पहले तो काम ही नहीं था, आज अगर पढ़ाने का मौका है तो दोस्त क्यों ना करूं उसको use. I have to do it, right, for my bread and butter, and not even for bread, my bread and butter, for my like whatever I am giving to the society, एक सोसाइटी में प्रेस्टीज लाने के लिए I have to do this thing, right. क्यों नहीं मानेगा यार, जब मेरे पास मेरे स्टूडेंट्स अफसर होंगे, अच्छे अच्छे लेवल पे, रैंक पे होंगे, तो that is there. तो remember this thing, race is never going to end in life. तो मैं ये चीज़ ये नहीं कह रहा कि रैट रेस, ये बहुत नाम दिए जाते हैं। Race in a sense you have to embrace it like it's a competition, I have to be strong. Strong बन के ही आप आगे बढ़ सकते हैं, उन्हीं को ही सलाम किया जाता है जी, याद रखिएगा। Third point very important is your health. Health दो प्रकार की, एक फिजिकल हेल्थ है, एक साइकोलॉजिकल हेल्थ है। पर मैंने ये देखा दोनों में ही काम खराब है जी। अक्सर हम साइकोलॉजिकल जो हेल्थ है उसको तो वैसे ही छोड़ रखे हैं, हमें पता ही नहीं साइकोलॉजिकल हेल्थ है क्या। हमने ना कभी मेडिटेशन नाम सुना, हमने ना कभी ये सुना कि एक रेस्ट टाइम होता है, एक पीरियड होता है, स्लीप टाइम। घर पे जो चलता है वो चलता जा रहा है। साइकोलॉजिकली हमें कैसा चाहिए वो चीज़। और दूसरा फिजिकल हेल्थ में भी हमारा काम खराब है जी। We are not into physical health, we are just into कुछ भी शॉर्टकट्स हों, food, we will have anything, because आज का जनरेशन ऐसा, we can have anything. Please understand you need to take care of health when you are preparing, and also when you wish to go for any forces, you have to take care of health.
ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। रनिंग कीजिएगा, अपना लाइफ में हेल्थ को इंपॉर्टेंस पहली प्रायोरिटी देनी, और पर्सनल हेल्थ की मैं बात कर रहा हूँ, और पर्सनल पीस की भी, पर्सनल साइकोलॉजी की। मतलब क्या, आप किसी के साथ रिश्ते में हैं, वो आपको चीट करता जा रहा है, चीट करती जा रही है, या कुछ भी हो रहा है, और आप साइकोलॉजिकली तैयारी कर रहे हो पर साइकोलॉजिकली उधर ही हो, डिस्टर्ब्ड हो बिल्कुल, वो छोड़ जाएगी, सुबह अभी तक गुड मॉर्निंग का मैसेज नहीं आया, ये चीज़ें, this is psychologically you are ill, remember this, you have to be healthy. और वो हेल्दी का तरीका मेरे दोस्त मैं पहले भी बता चुका हूँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि रिलेशनशिप में मत जाइए, but you have to maintain a balance. You need not to be कि यार मैं अगर नहीं होगा तो ये चीज़ होगा, ये चीज़ होगा, नो, अपने आप को बैलेंस बना के रखिए। कहीं भी अभी भी यार आपकी एज ही नहीं है कि मैं serious relation, serious relationship in essence बहुत ज़्यादा सीरियस कि वो नहीं होगी मेरी ज़िंदगी में तो मेरा कुछ नहीं होगा, no, not at all. Psychologically आपको बैलेंस होना पड़ेगा। अगर याद रखना, मैं बार बार कह रहा हूँ, सक्सेस है तो सारी दुनिया आपके पास है, अगर सक्सेस नहीं है तो nobody is going to even come to you. तो प्रायोरिटाइज योर सक्सेस फर्स्ट, पहले अपनी उस पर फोकस करें, मेहनत पे, अपनी सक्सेस पे, then people will come to you. Next is very very important, और वो इसी से रिलेटेड है, हेल्थ के साथ ये हैप्पीनेस। बहुत बारी हो चुका है यार, बंदे जब आते हैं ना ऑफलाइन भी पढ़ने, कुछ ऐसे जो बहुत सीरियस थे कि मेरे को एग्जामिनेशन क्रैक करना है, but they are in depression. मैं क्या को कहूँ और कोई, मैं खुद था भाई, मैं भी रिलेशनशिप वाले पंगे में भी फंसा हूँ, इस पढ़ाई वाले पंगे में भी बहुत अच्छे से फंसा हूँ, पूरी तरह दलदल में फंस चुका था जहाँ पर आई डिडंट हैड एनीथिंग। और उस समय ना तो कोई आपको समझ सकता, it is only you who have to come out of it. उसका तरीका एक तो याद रखिएगा जी, हमेशा you need to have a good circle, you need to have a certain friends who are good friends to whom with whom you can share your अपने जो भी आपका गिला शिकवा उसके साथ शेयर कर सकते हो। और याद रखना, आपकी खुशी सिर्फ एक रिलेशनशिप पे नहीं डिपेंड करती, you have your parents, you have your friends, all of these are part of your life. You cannot be having a one person as a whole life, remember this. फिल्में हमें सिखाती हैं बॉलीवुड की ये चीजें, but you need to understand this thing. Same aspect is your examination. Maybe you could not crack the exam in the first time, that does not mean that you are a failure. Please understand, आप पहले नहीं पार कर पाए, आईआईटी जेई नहीं पार कर पाए अगर नॉन मेडिकल में थे, उसके बाद आपने ग्रेजुएशन में अच्छे नंबर नहीं लिए, does not matter at all. इसका मतलब ये नहीं कि मैं दुखी रहूं और अंदर से निराशावादी रहूं और 24 घंटे यही सोचता रहूं कि मैं तो इसके लायक ही नहीं हूं किसी चीज़ के। नहीं दोस्त, खुश रहना बहुत ज़रूरी है। और खुशी होगी कैसे? जब आप अपने आप को हर तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करेंगे।
इस एग्जामिनेशन में, इस एसएसबी में उनको हरफन मौला बंदा चाहिए, all rounder, who is happy, who is not at all a very serious person, they don't need it. Remember this. You need to have a balanced personality. अपने आप को खुश रखना बहुत ज़रूरी है। खुश रखना ये नहीं कि किसी को दुख दे के आपको खुश रखना, खुश रखना in a sense with respect to your inner insecurities को आप ख़त्म करिए। याद रखिएगा, आप हो सकता है किसी गांव से हो और आप शहर में आए हो और वहां पर आप अपने आप को बार बार से देखते हो यार कि मैं अंग्रेजी नहीं बोल पा रहा, ना मैं अंग्रेजी लोगों के साथ बात कर रहा हूँ। Does not mean anything, don't worry. सीखना शुरू करिए, स्टे हैप्पी, रिमेंबर दिस। बातचीत करिए, अपने आप को खुश रखना बहुत ज़रूरी है तैयारी के दरमियान। ये मैंने खुद की लाइफ में ये चीज़ सीखी है जी। The last point is very very important, change is inevitable. याद रखिएगा, लाइफ में चेंज होना ही होना है, चीज़ें चेंज होंगी ज़िंदगी में। ठीक उसी प्रकार जैसे आपका यूपीएससी का पेपर हर बार चेंज करता ट्रेंड, कभी एग्जामिनेशन में इंग्लिश को चेंज कर रहा है, कभी जीएस को चेंज कर रहा है, कभी मैथ्स को चेंज कर रहा है, हर चीज़ चेंज होनी होनी है दोस्त। तो उसमें आपके हाथ में कुछ नहीं है। Let's understand the change and let's embrace it and let's like enjoy it. याद रखिएगा, चेंज ज़रूरी भी है ज़िंदगी में, याद रखना यार। जितनी बारी मेरी ज़िंदगी में चेंजेस आए हैं तो हमेशा बेटर के लिए चेंज आया। तो सेम चीज़ आपकी लाइफ में हर जगह पर change is always best for you, remember. So accept it, don't avoid the change. Change आना ज़रूरी है दोस्त, याद रखिएगा। तो यही चीज़ मैं कहूँगा, अपनी पर्सनैलिटी को नहीं, मतलब मैं आप ये भी चीज़ समझते, आपके साथ साथ एनवायरनमेंट चेंज होता जाएगा। आपको हर समय अपग्रेड होना पड़ेगा, अपडेट होना पड़ेगा, जिस हिसाब से सोसाइटी इवॉल्व कर रही है, जिस हिसाब से आपका कंपटीशन इवॉल्व कर रहा है, सब चीज़ें चेंज होती जा रही हैं। तो why not to accept it and embrace it. I hope everybody is clear about this thing. So these are the five parameters which I have been like understanding. ये पांच लेसन्स हैं जिनको हमें आज से ही एक्सेप्ट कर लें तो आपकी तैयारी शायद अच्छी हो सके, आप चीज़ों को अच्छे से समझ पाओ, अपनी ज़िंदगी को अच्छे से सही तरीके से ले आओ। याद रखिएगा, एग्जामिनेशन जो आपका एग्ज़ाम है वो एक लाइफ का एक छोटा पड़ाव है, है बहुत बड़ा जिससे चेंज होगी सारी ज़िंदगी, बट उसका मतलब ये नहीं कि आप डीमोरलाइज हो जाएं और टोटली सैड हो जाएं और ज़िंदगी में सिर्फ यही चीज़ सोचिए, ऐसा भी नहीं। सिंगल माइंडेड फोकस कहा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप फोकस के चक्कर में अपना सब चीज़ें छोड़ दें।
भागना, running, physical fitness, psychologically happiness, these are the things which are very very important. Start understanding these all are basically interrelated things, क्योंकि आपको साइकोलॉजिकली ये चीज़ें सोचनी पड़ेंगी कि टाइम भी लिमिटेड है, मेरे को इधर उधर वेस्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है और अननेसेसरी थॉट्स लाने का कोई फ़ायदा नहीं कि भाई मेरे लाइफ में ये होगा कि नहीं, ये चीज़ें होंगी कि नहीं। Let it be, let's embrace the change, let's accept what is happening in our life and enjoy it. ये चीज़ याद रखिएगा, तभी ज़िंदगी में आप खुश रहेंगे और ज़िंदगी जिंदाबाद कहेंगे जी। ये चीज़ मैं सभी को कहना चाहूँगा। चेंज आएगा इस तैयारी में, आप preparation में बहुत चेंजेस आएंगे आपकी लाइफ में, you will understand the things, right. So ये था मेरा आज सभी का मैसेज आप सभी को। और अगर आप में से कोई भी अनअकैडमी पर सब्सक्राइब भी करना चाहता ज़रूर करिएगा, क्योंकि अभी ऑफर है, प्रतीक तक्षशिला रेफरल कोड लगाएं और गेट 25% ऑफ, राइट। और ऑफलाइन क्लासेस भी अनअकैडमी सेंटर पर चंडीगढ़ में Takshila team है started the classes there. We are starting the classes from 1st of May, so do join us batches if you want to join the classes. Thank you. Jai Hind.